Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो Sandhya ki Rasoi में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो आज हम लेके आए हैं कच्चे पपीते की recipe. तो चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ मैंने एक कच्चा पपीता लिया है, उसको धुल लिया है अच्छे से, धुलने के बाद छील लिया है, फिर कट कर लिया है, फिर से अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद उसी बाउल में हम पपीते में सात से आठ चम्मच हम बेसन ऐड करेंगे। बेसन हमें इतना ऐड करना है कि हमारा जो पपीता है वो अच्छे से कोट हो जाए। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है, हाफ टेबल स्पून इसमें हल्दी पाउडर डाला है, हाफ टेबल स्पून इसमें हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है और हींग ज़रूर डालिएगा क्योंकि बेसन की चीज़ में हींग ज़रूर पड़ती है। और थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है। अब हाथों की हेल्प से बेसन को खूब अच्छे से पपीते में कोट कर देना है। अगर अच्छे से बेसन कोट ना हो तो इसमें हल्का सा पानी आप छिड़क लें, उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लें। तो इस तरह से बढ़िया से बेसन पपीता में मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में ऑयल ऐड किया है, ऑयल गर्म हो चुका है। अब ऑयल को हम पूरी कढ़ाई में अच्छे से अप्लाई कर देंगे, जैसे कि वो बेसन जो है ना वो मेरा कढ़ाई में चिपके ना। अब पपीता जो कोटिंग किया हुआ है वो उसको कढ़ाई में ऐड कर दिया है और इसको सुनहरा होने तक हमें भूनना है अच्छे से, क्योंकि बेसन में से कच्चापन ना आए, बढ़िया सा सुनहरा और खुशबूदार खुशबू आने लगे। तो अब इसको हम कढ़ाई से बाहर निकालेंगे क्योंकि ये फ्राई हो चुका है। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल और डालेंगे, ऑयल गर्म हो जाएगा, फिर इसमें तेज़ पत्ता डाल देंगे। डालने के बाद फिर इसमें हम कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हल्का सुनहरा होने तक हम इसको भूनेंगे। प्याज को हल्का सुनहरा होने देंगे। तो अभी तो प्याज सुनहरा नहीं हुआ है, एक मिनट और लगेगा इसको सुनहरा होने में, तब तक हम इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे। फिर इसमें हम कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। सभी मसाला अच्छे से मिक्स कर दिया। उसके बाद इसमें हम टमाटर कटा हुआ प्यूरी जो टमाटर की वो ऐड कर देंगे। बढ़िया से मसाले को भून लेंगे खूब अच्छे से। अब मसाला हमारा यहाँ पर भुन चुका है। अब जो हमने पपीता फ्राई किया है ना बेसन कोटिंग वाला, उसको इसमें ऐड कर देंगे और पपीते को बढ़िया से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। पपीता बढ़िया से मसाले के साथ मिक्स हो चुका है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर हम डेढ़ गिलास पानी ऐड कर रहे हैं क्योंकि बेसन है ना तो बहुत जल्दी ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए इसमें हम डेढ़ गिलास पानी ऐड कर रहे हैं और इसको ढक देंगे। नमक अब इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि स्टार्टिंग में बेसन कोट किया था तब भी मैंने डाला था और फिर से डाला था। तो ये देखिए यहाँ पर पपीते की सब्जी बन चुकी है। अब इसको हम सर्व करेंगे। इसको बनाने में मुश्किल से आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या छः मिनट लगते हैं। अब इसको सर्व कर लेंगे।
इसके ऊपर और अच्छा दिखने के लिए इसके ऊपर कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे। तो देखिए ये पपीते की सब्ज़ी कितनी बढ़िया बन के तैयार हुई, लग ही नहीं रहा है कि ये कच्चे पपीते की सब्ज़ी है। तो आप लोग एक बार अपने घर पे बना के ज़रूर ट्राई करें। हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हमारे वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें। मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching my video.